क्या आपने कभी माचिस को fertilizer की तरह यूज़ किया है? अगर नहीं तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कैसे। तो दोस्तों, हमें एक कंटेनर में इस तरह से आधा कप पानी ले लेना है और इसमें करीब सात आठ माचिस इस तरह से डुबो देनी है। इसे तीन दिन तक हमें इसी तरह से रख देना है। तीन दिन के बाद आप देख सकते हैं कि हमारी माचिस के जो टिप्स थी वो पूरी तरीके से इस पानी में डिज़ोल्व हो गई हैं। हमारा fertilizer अब तैयार है। इनमें मैग्नीशियम, फास्फोरस और सल्फर होता है, जो कि एक छोटे पौधे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इस fertilizer को हम सीधा छोटे saplings पर यूज़ कर सकते हैं। फास्फोरस इसकी जड़ों के लिए बहुत ही अच्छा होता है और सल्फर और मैग्नीशियम इसकी पत्तियों को हरा भरा बनाता है। दोस्तों, आप इस fertilizer को पत्तियों वाले किसी और पौधे पर भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे एलोवेरा। ये fertilizer एलोवेरा के लिए भी बहुत ही अच्छा साबित होता है। इससे इसकी पत्तियां एकदम हरी भरी हो जाती हैं और पौधा ग्रोथ भी बहुत अच्छी करने लगता है। दोस्तों, ये fertilizer आपको अपने पौधे में महीने में दो बार डालना है। वीडियो में दिखाए गए तरीके से ही आपको अपने सभी पौधों में इसे थोड़ा-थोड़ा ही डालना है। दोस्तों, अगर आपने हमारे बताए हुए तरीके को सही तरीके से फॉलो किया तो आपको पहले ही यूज़ से अपने पौधों में असर दिखना शुरू हो जाएगा। ऐसे ही पौधों और Gardening से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल VersatileVansh को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.